Hello friends, welcome back to PG classes making way through shortcuts. तो दोस्तों आज मैं आपको एक कंसेप्चुअल चीज़ बताना चाहता हूँ। पहले हमने permutation का भी फार्मूला डिराइव किया था, कैसे आता है। अब देखो, एक पूछा तो नहीं जाएगा आपको EXAMS में, लेकिन होता क्या है जब आप रट्टा लगाते हो ना किसी चीज़ को तो वो सही चीज़ नहीं है। आपको कंसेप्ट एटलीस्ट पता होना चाहिए। अगर आपको दो मिनट में तीन मिनट में आपको कंसेप्ट पता चल पा रहा है तो आपके लिए अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे combination का फार्मूला आता कहाँ से है, कैसे आता है, डिराइव कैसे होता है, ठीक है। तो उसके लिए आपको permutation का पहले देखना पड़ेगा एक बार permutation कैसे डिराइव होता है, वहीं से हम लोग क्या करेंगे, combination का डिराइव करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग स्टार्ट करते हैं क्यों होता है ऐसा, ठीक है। तो क्यों होता है N C R equal to N factorial upon N minus R factorial into R factorial. यहाँ तक तो ठीक था, यहाँ तक तो था हमारे पास आ, क्या permutation का, ठीक है। ये डिवाइड बाय आर फैक्टोरियल इसमें क्यों होता है, कैसे होता है, चलो हम लोग देखते हैं। सपोज वी हैव थ्री अल्फ़ाबेट्स, ठीक है। मान के चलो कि आपके पास तीन अल्फ़ाबेट्स हैं। सर कौन कौन से, ए बी सी। सर मैं आर डी ई एफ लूँगा, कोई बात नहीं, आप डी ई एफ ले लो, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। In how many ways we can arrange these alphabets. Sir आप तो combination पढ़ा रहे हो लेकिन आप फिर भी अरेंजमेंट बोल रहे हो, तो इसका मतलब ये ये permutation हुआ। बिल्कुल permutation हुआ, लेकिन आप समझो ध्यान से पहले क्या बोला है, in how many ways we can arrange these alphabets. अगर अरेंजमेंट की बात तो आपको पता है कि permutation होगा, तो अरेंज हम कितने वेज में कर सकते हैं सर, थ्री फैक्टोरियल वेज में, ये हमको पता है, हमको अच्छी तरह से अब समझ आ गया है permutation. तो क्या होगा, सिक्स वेज होगा। इसको हम सर ऐसे भी लिख सकते हैं कि तीन तीन हमारे पास अल्फ़ाबेट्स हैं, तीन ही हमको सिलेक्ट करने हैं, तो ये आ गया थ्री पी थ्री, इसको हम लिख सकते हैं थ्री फैक्टोरियल भी ये आएगा जब इसको सॉल्व करेंगे। तो सर वेज कौन कौन से होंगे, तो वेज होंगे हमारे पास A B C, B A C, C A B, A C B, B C A और सी बी ए। हाँ सर समझ आ गया, सिक्स वेज होंगे हमारे पास ऐसे, ठीक है। अब सपोज करो, सपोज करो कि ये तीन लोग हैं, ठीक है, ए बी सी जो है वो तीन लोग हैं, ठीक है। अब ये तीन लोग जो हैं वो किस तरह से अपने आप को अरेंज कर सकते हैं, वैसे ही जैसे अल्फ़ाबेट है किस तरह से अरेंज कर सकते हैं, वही जो combination ऊपर था, ये वही वही सिलेक्शन जो वो थी, सॉरी वेज थे ऊपर, वही ये नीचे लिखे हैं मैंने। अब देखो, अब सपोज आप तीन भाई बहन हो, ठीक है, आपको मार्केट जाना है, ठीक है, आपको माँ या पिता जो है जो भी हैं वो आपको बोलते हैं बाहर कि आप लोग आप बाहर जाओ और मार्केट से कुछ लेके आओ। इस समय नहीं, इस समय बाहर नहीं निकलना है, ठीक है, ग्रुप में तो बिल्कुल भी नहीं। तो क्या करना है, वो बोलते हैं कि आप लोग बाहर जाओ और आप कुछ चीज़ मार्केट से लेके आओ। तो आप लोगों के कितने combination बनेंगे, आपको तीनों को जाना है एक साथ, ठीक है। अगर combination वाइज देखा जाए तो आपका combination तो एक ही होगा ना, चाहे आप बहन पहले जाए, ठीक है, या भाई बाद में जाए, मतलब बाहर उनको साथ में ही निकलना है, लेकिन सपोज दरवाजे से पहले बहन बाहर निकल गई, फिर भाई बाहर निकला, फिर छोटा भाई बाहर निकला, ऐसे। लेकिन combination वाइज अगर देखा जाए तो वो एक ही बना। आप बोलोगे सर अगर छोटा भाई पहले निकल गया, बहन बाद में निकली, तो वो हो गया अरेंजमेंट, ठीक है, कि अरेंजमेंट वाइज पहले कौन जा रहा है, दूसरे में कौन जा रहा है, तीसरे में कौन जा रहा है, लेकिन अगर combination वाइज देखा जाएगा वो एक ही combination होगा। सर इसका मतलब ये हुआ कि इसका मतलब तो यही हो गया ना, जो आपने ये सारे लिखे हैं ये अरेंजमेंट वाइज तो डिफरेंट है, लेकिन combination वाइज ये सेम है। सपोज ए बी सी है तो बी ए सी जो है ये अरेंजमेंट वाइज डिफरेंट है, क्योंकि यहाँ पे बी पहले आ रहा है, ए बाद में आ रहा है, लेकिन अगर combination देखा जाए तो वही तीन लोग हैं ना ये, ठीक है। तो combination वाइज देखा जाए तो ये सारे सेम हैं, ठीक है। तो सर अगर सेम है इसका मतलब इसका combination कितना आएगा, एक। इसके permutation कितने थे, थ्री फैक्टोरियल जो कि थे छः, ठीक है। combination कितना आया, एक। अब सर कैसे आया एक, ठीक है, अगर हम permutation को जो कि छः अरेंजमेंट थे उसको छः से डिवाइड कर दें, क्योंकि हमें एक लाना है ना combination, हमें रिजल्ट पता है कि combination कितना आएगा, एक आएगा, ठीक है। एक combination के लिए हमें permutation भी पता है कि कितने हैं हमारे पास, छः, तो छः permutation है उसको छः से डिवाइड करेंगे तो एक combination आएगा। हाँ सर यहाँ तक पता चल गया। अब देखो छः अरेंजमेंट को आपने किससे डिवाइड किया, सिक्स से, तो सिक्स क्या होता है, थ्री फैक्टोरियल, ठीक है। तो सिक्स को आप लिख सकते हो ये, क्योंकि अरेंजमेंट था, अरेंजमेंट तीन अल्फाबेट से, उसमें से आपको तीन ही सिलेक्ट करने थे, तो थ्री पी थ्री लिख सकते हो, डिवाइड बाय थ्री फैक्टोरियल होगा। थ्री फैक्टोरियल क्यों, क्योंकि आपको छः से डिवाइड किया ताकि आपका एक combination आए, तो इसको आप लिख सकते हो N P R divide by R factorial, ठीक है। ये हो गया एन पी आर, ये हो गया आर। आर क्या होता है कि वो होता है ना selection of N things taken R at a time, मतलब थ्री अल्फ़ाबेट्स आपको लेने हैं, ठीक है, थ्री अल्फ़ाबेट्स आपको लेने हैं, वही आर है। तो क्या आ गया ये एन सी आर के बराबर। कितना इजी था ये फार्मूला, कितना इजी था, ठीक है। कैसे होता है देखो, अब क्योंकि आपने देखा ना कि आपने देखा कि इसके combination तो छः बन रहे हैं, ठीक है, combination छः बन रहे हैं मतलब तीन फैक्टोरियल। अब वो combination combination सॉरी permutation तो छः बन रहे हैं, लेकिन combination जब एक बनेगा तो मतलब इसकी जो रीअरेंजमेंट ये कर रहे हैं उसको हमें डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि रीअरेंजमेंट सिलेक्शन में नहीं होगी। सिलेक्शन में अगर combination की हम लोग बात करें तो combination हम लोग उसको एक ही मान के चलेंगे, तो मतलब हमको कितने फैक्टोरियल में ये, कितने वेज में अपने आप को रीअरेंज कर सकते हैं, ये कर सकते हैं थ्री फैक्टोरियल वेज में, क्योंकि तीन है तो उससे हमको ये डिवाइड करना पड़ेगा, कितने वेज हैं और कितने वेज में अपने आप को ये रीअरेंज कर सकते हैं, तो वो हमें डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि ये रीअरेंजमेंट जो है वो सारे सेम ही है अगर हम combination वाइज देखें तो, तभी इसका फार्मूला आता है N P R divide by R factorial, जो कि है N C R. I hope आपको ये चीज़ समझ आई होगी अभी अच्छे तरीके से, ठीक है। तो एक बार आप ध्यान से देखना इसको, ध्यान से कोशिश करना। अगर आपको एन पी आर ये किसके बराबर आता है, ये कैसे आता है, ये भी मैंने आपको आई थिंक फोर्थ लेक्चर जो है probability permutation का, वहाँ पे मैंने आपको ये प्रूव करवाया, वहाँ पे भी, वहाँ पे मैंने और भी आपको दो तीन चीज़ें बताई थी, जो कंसेप्ट था वो बताया था, ठीक है। तो अगर तीन चार मिनट में आपका अच्छा कंसेप्ट आप सीख लेते हो तो वो, वो बड़ी बात होती है, आपको पता हो जाता है, आप दोस्तों से पूछ सकते हो, दोस्तों को बता सकते हो, किसी छोटे को बता सकते हो, ठीक है। तो ये आपका हो गया आज का कंसेप्ट। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.